बच्चों, अभी तक हमने प्रकाश के अपवर्तन की घटना को समतल पृष्ठ के द्वारा समझा। मतलब जब प्रकाश गमन कर रही थी और उसके सामने एक पारदर्शी माध्यम आया तो वो पारदर्शी माध्यम का पृष्ठ समतल था और वहां पर हमने अपवर्तन की घटना को पढ़ा, उसके कुछ नियम देखे। अब हम प्रकाश के अपवर्तन की घटना को ऐसे पृष्ठ से देखेंगे जो कि गोलीय हो। मतलब जिस पारदर्शी माध्यम से प्रकाश टकराने वाली है उसका पृष्ठ समतल ना होकर गोलीय है। उस कंडीशन में भी अपवर्तन के वही सारे नियम लागू होते हैं जो समतल पृष्ठ के लिए लागू होते हैं, पर यहाँ पर अपवर्तनांक का सूत्र इस पृष्ठ के लिए चेंज हो जाता है। यदि हम देखें तो जब अपवर्तन की घटना होती है तो स्नेल के नियम के अनुसार ये घटना होती है, यानी कि किसी भी माध्यम का अपवर्तनांक म्यू बराबर होता है sine I upon sine R. मतलब जब आगे भी गोलीय पृष्ठ में अपवर्तन की घटना होगी तो यही नियम लागू होंगे, लेकिन इसके अपवर्तनांक के सूत्र का रूप थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, क्योंकि पृष्ठ यहाँ पे समतल नहीं है बल्कि गोलीय है। और इसी गोलीय पृष्ठ को जिसमें अपवर्तन की घटना होने वाली है, इसे हम गोलीय अपवर्तक पृष्ठ के नाम से जानते हैं। और ये गोलीय अपवर्तक पृष्ठ दो प्रकार के होते हैं, एक उत्तल और दूसरा अवतल। जो उत्तल होता है उसे हम।